यूपी ग्लोवल इन्वेस्टर समिट के माध्यम से निवेश आकर्शित करने की उत्रप्रदेश सरकार की पहल उम्मीद से भेतर परिणाम देती नजर आ रही है 11 फर्वरी को भी देश विदेश की कई कमपनियों ने उत्रप्रदेश सरकार के साथ निवेश प्रस्ताव को अंतिम रूप दिया समिट के उद्गाटन सत्र को संबोधित करते हुए मुख्यमंतरी योगिया दित्तेनात ने दावा किया है कि हमें 33.50 लाग करोड के निवेश का प्रास्ताव मिला है और हम लक्ष से कई गुणा अधिक निवेश हासल करने में सफल हुए है उत्तरप्रदेश सरकार के तीन दिवसिय उत्तरप्रदेश वैश्विक निवेशक शिखर समेलन दो हजार तेस के समापन समारों को राजपती दुरौपदी मूर्मू ने भी संभोधित किया और ये राज नए भारत का विकास इंजन बनने के लिए सक्षम भी है और तैयार भी है आपको बता दे के समिट के दूसरे दिन भी एर इंडिया समेथ कई कम्पनियों ने करार किये नाइडा इंटेनाशनल एरपोर्ट और एर इंडिया एक्स्प्रेस के भी 620 करोड का MOU हुआ और वहीं युनाइटिड किंग्डिम की स्वास और अन्यक्षेत्रों में कारे करने वाली कई कम्पनियों ने भी सरकार के साथ MOU पर हस्ताक्षर किये इनमें युहेल्थ प्रोमेप, सेम आर, NG Pharma, तार्मेंड एप्लाइट साइन सेल्स लिमिटेड, मॉलिकुलर क्यूस्ट हेल्थकेर लिमिटेड, बापियो ट्रेनिंग अकडमी, पैनूट्रल्स लिमिटेड, यू के प्रमुक है प्रमुक्षर के लिमिटेड को खेडसनी एक प्रमुक्स्ट अपदेड़ कियेас थे एक लिमिटेड, यू भीकुलर्व्मीटेड, यू ठाहिए यू प्रमुक्षर मॉक्स्ते।